नमस्कार, आप सभी भावी अध्यापकों और प्रतियोगियों का मेरे YouTube channel study Shala 2.0 में बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, हम लोग hindi vyakaran की एक पूरी श्रृंखला के तहत चल रहे हैं। जो भी हमारे नए साथी जुड़े हैं उनको मैं बता दूं कि hindi vyakaran की पीछे की सारी क्लासेस एकदम बेसिक से हैं। यदि आपको हिंदी बिल्कुल नहीं आती है तब भी आप उसको पढ़कर बड़े आराम से समझ सकते हैं। तो बिल्कुल आप जाएं और शुरुआत से hindi vyakaran पढ़ सकते हैं, ठीक है। जो भी super tet की तैयारी करने वाले हैं उनके लिए कई सारी क्लासें जो है चलने लगी हैं। मैथ की चलने लगी है, करंट अफेयर्स की क्लास डेली मॉर्निंग में आती है, उसको आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद जो है <clears throat> cdp की क्लास भी आने ही वाली है, जल्दी ही आ जाएगी। उसकी उसके साथ साथ जीएस वगैरह भी चलता रहेगा और मैथ की रेगुलर क्लास आपको मिलती रहती है। उम्मीद करता हूं कि वो शाम को छः बजे आपको डेली मिलती रहेगी, ठीक है। बाकी जो है दोस्तों, अब हम लोग hindi vyakaran की बात करें तो hindi vyakaran में हम लोग पढ़ रहे थे विकारी शब्द, और विकारी शब्द में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ लिया है। देखिए, विकारी शब्द कितने प्रकार के थे? चार। विकारी, देखिए विकारी शब्द कौन कौन? चार प्रकार के। कौन कौन थे? संज्ञा, ठीक है, सर्वनाम, इन दोनों को हम लोगों ने बहुत ही बेहतर ढंग से पढ़ लिया है। तीसरा था विशेषण, और आपका जो चौथा आता है वो था क्रिया, ठीक है। ये चार चीजें हमको पढ़नी है, जिसमें से दो हम लोगों ने पढ़ लिया है। अब आज हमारी बारी है विशेषण पढ़ने की, ठीक है साथियों। जल्दी से आप लोग जुड़ जाएं। आप सभी को शुभ संध्या, और हम लोग आगे बढ़ते चलेंगे। देखिए, आज विशेषण के बारे में पढ़ेंगे दोस्तों। एक चीज और मैं आपको बता दूं कि जो है आ, कल से स्कूलों में छुट्टी है, तो आज मैं घर जाने वाला हूं, इसलिए आपको ये वीडियो थोड़ा सा पहले रिकॉर्ड करके मिल जा रही है। और दूसरी चीज़ ये है कि आज कमेंट आपका लाइव नहीं ले पाऊंगा, आगे से आपको क्लास मिलेगी। तो कल भी क्लास मिलेगी आपको, दो दिन क्लास बंद रहेगी, 18 और 19 को रेगुलर क्लासेस बंद रहेंगी। super tet के हमारे साथियों के लिए कुछ स्ट्रेटजी की क्लासें जो हैं, जिसमें मैं बताऊंगा कि कैसे आपको पढ़ना है, ये क्लासें आपको मिलती रहेंगी। कैसे मैं पढ़ करके जो है इतने नंबर पा सका, कैसे मैंने फर्स्ट अटेम्प्ट में जो पूरा super tet है, पूरा यूपी मैंने टॉप किया, कैसे इतने ज़्यादा नंबर मेरे आए, मैं ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझाऊंगा और बताऊंगा कि आप कैसे पढ़ें कि आपको बहुत अच्छे नंबर मिल सकें। चलिए, आज हम लोगों का चैप्टर है, आज हम लोगों का टॉपिक है, चैप्टर नहीं टॉपिक हम कह सकते हैं, विशेषण। क्या है दोस्तों? विशेषण। देखिए, आप लोग कमेंट बॉक्स में देखिए, मैं कमेंट बॉक्स आपका भले नहीं पढ़ पा रहा हूं इस समय आपके सामने, लेकिन जब ये क्लास आपको मिलेगी तो मैं आपके कमेंट सेक्शन में रहूंगा, आपका कमेंट में देख पाऊंगा और वहां पर चैनल के थ्रू आपको फीडबैक भी मिलता रहेगा, ठीक है। तो आपके लिए प्रश्न जो है वो ये है कि यहाँ पर जो ये शाह लिखा है और ये शाह लिखा है, ठीक है, आप इनका उच्चारण स्थान जल्दी से कमेंट बॉक्स में जाकर बताएं।
ये आपके रिवीजन में काम आएगा, ठीक है। तो आप जल्दी से इसका उच्चारण स्थान बताएं और ये किस वर्ग का है ये भी आप बताएं। इस मतलब इन जो ये आपके व्यंजन लिखे हैं इनको कौन सा व्यंजन कहा जाता है ये भी आपको बताना है। उच्चारण स्थान और व्यंजन का प्रकार कौन से व्यंजन है ये, ठीक है। <clears throat> चलिए अब हम अपने टॉपिक पर आते हैं और बात करते हैं विशेषण। अब विशेषण का अगर हम लोग अर्थ समझे तो इसका अर्थ जो होता है वो है विशेषता बताने वाला। क्या करने वाला? विशेषता बताने वाला, ठीक है। अर्थात ये शब्द वे होंगे जो किसी न किसी की विशेषता बताएंगे। <laughs> क्या होंगे? किसी न किसी की विशेषता बताएंगे। अब बात आई कि सर विशेषता तो बताएंगे लेकिन किसकी बताएंगे, ऐसे ही तो किसी की बता नहीं देंगे। तो बिल्कुल <clears throat> आपने अभी अभी पढ़ा विकारी शब्द कितने? चार। कौन कौन से? फिर से मैं लिख रहा हूं, ये आपको याद भी होने चाहिए, आपसे पूछा भी जा सकता है। संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है और क्रिया है। <clears throat> अब देखिए, अब बात ये आई कि जो विशेषण है वो इनमें से किसकी किसकी विशेषता बताने वाला है, ठीक है दोस्तों। तो आप ये जानिए कि विशेषण इन चारों की विशेषता बताता है। क्या करता है? चारों की विशेषता बताता है, लेकिन उसके नाम और प्रकार बदल जाते हैं। कैसे? देखिए ध्यान से समझिए। यदि कोई शब्द संज्ञा की विशेषता बताता है, यदि कोई शब्द संज्ञा की विशेषता बताता है, फिर से समझिएगा, यदि कोई शब्द संज्ञा की विशेषता बताए, यहां पर संज्ञा की बात आई तो उसे हम कहेंगे विशेषण। उस शब्द को हम क्या कहेंगे? विशेषण कहेंगे। यदि कोई शब्द सर्वनाम की विशेषता बताता है तो आप जानते हैं कि संज्ञा और सर्वनाम एक ही होते हैं, बस संज्ञा के बदले बोल दिया जाता है, तो इसे भी हम क्या कहेंगे? विशेषण कहेंगे। वह शब्द जो सर्वनाम की विशेषता बताएगा उसे भी हम विशेषण कहेंगे। अब देखिए, जब कोई शब्द किसी विशेषण की ही विशेषता बताने लगे, ठीक है, मतलब दो विशेषण एक साथ आ जाएं, और जो देखिए दो विशेषण, ये एक आ गया, ये एक आ गया, जब ये वाला विशेषण इसकी विशेषता बताने लगे तो क्या हो जाएगा? ये भी विशेषण, ये भी विशेषण, लेकिन ये वाला विशेषण संज्ञा की विशेषता बताएगा या सर्वनाम की विशेषता बताएगा, और ये वाला विशेषण जो है ये इसी विशेषण की विशेषता बताएगा, ठीक है, आप समझ गए। तो जो ये वाला विशेषण होगा जो विशेष विशेषण की विशेषता बताता है उसे हम कहते हैं प्रविशेषण। क्या कहते हैं दोस्तों? प्रविशेषण। और जो क्रिया की विशेषता, वे शब्द जो क्रिया की विशेषता बताएंगे उन्हें हम कहेंगे, क्या कहेंगे दोस्तों? क्रिया विशेषण। देखिए ये आप उम्मीद करता हूं कि आप समझ गए होंगे, आपको दिख नहीं रहा होगा आई थिंक, तो मैं थोड़ा किनारे इसको करता हूं ताकि आपको दिखे। देखिए।
डिजिटल बोर्ड होने का थोड़ा सा ये फायदा तो है कि हम जो चीज चाहें इसमें सुधार कर सकते हैं, ठीक है। देखिए <clears throat> ये आप समझ रहे हैं कि जो विशेषण है वो चारों विकारी शब्दों की विशेषता बताएगा। मतलब एक विकारी शब्द ऐसा है जो सभी की विशेषता बताता है, लेकिन <clears throat> क्या होता है, एक मिनट, लेकिन क्या होता है कि उसके नाम बदल जाते हैं। जब वो संज्ञा की विशेषता बताएगा और सर्वनाम की बताएगा तो उसे हम विशेषण कहते हैं। जब वो खुद विशेषण की ही विशेषता बताएगा तो प्रविशेषण, और जब क्रिया की विशेषता बताएगा तो क्रिया विशेषण। और इसको हम लोग आप जानते हैं कि अव्यय में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। किसको पढ़ने वाले हैं? क्रिया विशेषण को अव्यय में पढ़ने वाले हैं। ये चीज आप समझ गए। बिल्कुल मैंने कहा था ना हिंदी बेस से पढ़ेंगे, कोई भी चीज छूटेगी नहीं, तो बिल्कुल आप बेस से चल रहे हैं। विशेषण कैसे कैसे आया, क्या है, ये सारी चीजें देखिए हम लोग समझ रहे हैं यहाँ पर। अब इसकी अगर हम परिभाषा की बात करें तो देखिए यह भी एक विकारी शब्द है, विशेषण भी, तो हम लिख सकते हैं कि वह विकारी शब्द क्या होगा, वह विकारी शब्द जो किसकी विशेषता बताएगा। आप समझिए, आप ये हम विशेषण की बात कर रहे हैं तो विशेषण देखिए केवल दो ही हैं यहां पर, है ना। किसकी किसकी विशेषता पे विशेषण, संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले विशेषण कहे जाएंगे, बाकी तो सब अलग अलग हैं। एक क्रिया विशेषण हो गया, एक प्रविशेषण हो गया। हमको यहाँ विशेषण पढ़ना है तो विशेषण दो ही तो आए, एक संज्ञा का, संज्ञा की विशेषता बताएंगे, एक सर्वनाम की। तो वह विकारी शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम की, सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, ठीक है, या वे विकारी शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, ठीक है, क्या कहलाएंगे, विशेषण कहलाते हैं। आप समझ गए इसको, विशेषण कहलाते हैं। बहुत बेसिक से हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। super tet में आपके टाइम है या किसी अन्य परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी आपको समय है अभी, तो आप आराम आराम से बढ़ते चलें। मायने ये रखता है कि परीक्षा से पहले आप तैयार कर ले जाएं और आपका एक भी प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए। बस मेरा भी यही उद्देश्य है कि आपके प्रश्न गलत ना हो, क्योंकि हिंदी एक ऐसा विषय है जो सबका बढ़िया रहता है, ठीक है। तो अगर उसमें आप एक भी प्रश्न गलत करते हैं तो आप बाकियों से पीछे चले जाएंगे। तो हिंदी में आप बिल्कुल एक भी नंबर आपका कटना नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये आप समझ गए, बिल्कुल आप समझ गए। सर्वनाम की परिभाषा भी आपने देख ली। अब देखिए कैसे सर्वनाम, देखिए जैसे मैंने कहा, <clears throat> मैंने एक वाक्य लिखूं या फिर से ऐसे ही लिखूं कि जो है सुंदर घर, ठीक है। अब ये घर क्या है? घर आप जानते हैं कि संज्ञा है, ठीक है। ये सुंदर क्या कर रहा है? इस घर की विशेषता बता रहा है। ये जो सुंदर शब्द है ये क्या कर रहा है? इस घर की विशेषता बता रहा है। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा विशेषण। और विशेषण में किस प्रकार का विशेषण होगा मैं ये आपको बताने वाला हूं, ठीक है। थोड़ा सा धैर्य रखिए, बिल्कुल आपको मिलती जाएगी क्लास। हाँ वो अलग बात है आज की क्लास थोड़ी छोटी रहेगी क्योंकि मैंने बताया कि छुट्टियां हो गई हैं, मुझे घर जाना है, तो बाकी की क्लासें मैं घर से आपको देता रहूंगा। फिर से जब मैं अपने वर्किंग प्लेस पर आऊंगा तो फिर से आपको यहाँ से क्लासें मिलने लगेंगी, लेकिन आपकी क्लासें रुकेंगी नहीं। दो दिन हो सकता है क्लासें बंद रहे, एक अट्ठारह को, एक उन्नीस को, ठीक है। दो दिन क्लासें बंद रहेंगी, बाकी आपकी क्लासें रेगुलर चलेंगी। super tet वालों के लिए क्लासें कुछ आती रहेंगी चैनल पर, तो आप वहां पर विजिट कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। और अगर ये सब पीडीएफ में आपको चाहिए, करंट अफेयर्स पीडीएफ में चाहिए, सीडीपी के नोट्स मेरे जो खुद के बनाए हुए नोट्स हैं जिससे मैंने परीक्षा टॉप की, अगर वो सारे नोट्स चाहिए तो भी आप मेरा चैनल ज्वाइन करें, टेलीग्राम चैनल, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। चलिए <clears throat> अब आप समझ गए, ये है विशेषण और ये है आपका संज्ञा। इसी में अगर कोई सर्वनाम शब्द आ जाता तब भी क्या होता कि वह विशेषण ही हो जाता, इसकी विशेषता जो बताता। चलिए ये आप समझ गए हैं। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। विशेषण की और प्रक्रिया शुरू करने से पहले कुछ शब्द आपको समझने होंगे। कौन कौन से शब्द? देखिए जो आपको शब्द समझने हैं वो है विशेष्य। पहले ये शब्द आप समझ लीजिए, ठीक है। और उसके बाद आपका शब्द है विशेषक, ठीक। और एक आपने अभी देखा यहां पर प्रविशेषण। क्या देखा आपने? प्रविशेषण, ठीक है। अब मैं बता दूं कि जो विशेषक है यही विशेषण भी है। कैसे, मैं अभी समझाने वाला हूं, ठीक है, बिल्कुल आप समझ गए। और जो विशेष्य है यही संज्ञा या सर्वनाम है। कैसे, ये भी मैं अभी बताने वाला हूं, ठीक है। चलिए अब हम एक एक शब्द लेकर समझते हैं कि कैसे, ठीक है, विशेष्य क्या है और विशेषक क्या है। अब जैसे एक जो है हम यहां पर वाक्य लिखते हैं छोटा सा, या विशेषण के साथ आपको शब्द लिखते हैं। जैसे मैंने लिखा था सुंदर घर, क्या लिखा था? सुंदर घर, ठीक है। तो यहां पर आपको दो चीजें मिली, क्या क्या, एक तो सुंदर और एक है घर, और यह आपका है संज्ञा, और यह क्या है, आपने अभी अभी समझा था विशेषण, ठीक है। मैं पिछला वाला ही उदाहरण लेकर चल रहा हूं ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। देखिए सुंदर घर हो गया आपका। अब मैं बात करूं कि एक आप अलंकार पढ़ते होंगे, अभी फिलहाल मैंने पढ़ाया नहीं है, मैं आपको पढ़ाऊंगा। रूपक सॉरी उपमा अलंकार आपने पढ़ा होगा। कौन सा अलंकार? उपमा अलंकार। और इसमें भी आप क्या समझते हैं, कुछ चीजें आपको मिलती हैं। कौन कौन सी? चार शब्द आपको समझने होते हैं, जैसे उपमेय, उपमान, उसके बाद क्या होता है, वाचक शब्द और साधारण धर्म, ठीक है, ये आप समझ रहे हैं। तो यहां दो चीजें मैं आपको बताने वाला हूं, उपमेय और उपमान क्या होते हैं। उपमेय का मतलब होता है कि देखिए इसको भी मैं समझा दूं एक उदाहरण लेकर, जैसे मुख चंद्र, अर्थात मुख रूप आ, क्या चंद्रमा रूपी मुख, मतलब चंद्रमा के समान मुख, ठीक है। देखिए मुख चंद्र सा, अर्थात चंद्रमा के समान मुख वाला या वाली, ठीक है। तो आप समझिए क्या हुआ है कि इस मुख की समानता किसके साथ बताई गई है, चंद्रमा के साथ बताई गई है। किसके साथ बताई गई है? चंद्रमा के साथ बताई गई है। अब देखिए किसकी, मुख की, किसके साथ, चंद्रमा के साथ। तो मुख जो है ये होगा उपमेय और जो चंद्रमा होगा ये होगा उपमान। अब समझिए जो उपमेय होता है ये जिसकी विशेषता बताई जाती है वह होता है, किसकी, जिसकी विशेषता बताई जाती है। और जो उपमान होता है वो जिससे विशेष समानता दिखाई जाती है, क्या होता है, जिससे समानता दिखाई जाती है। अब यही चीज आपको समझना है, जिसकी उपमा दी जाएगी, जिसकी उपमा दी जाएगी अर्थात चंद्रमा की उपमा दी गई तो यह हो जाएगा उपमान। और जिससे उपमा दी, नहीं सॉरी देखिए थोड़ा सा उल्टा हो गया, फिर से समझिए, जिससे समानता बताई गई है, क्या है, जिससे समानता बताई गई है, किससे, चंद्रमा से, जिससे समानता बताई गई है वो आपका उपमान, और जिसकी समानता अर्थात मुख की समानता बताई गई है तो वो उपमेय हो जाएगा। दो चीज आप समझ गए। तो देखिए ये भी विशेषण हुआ, यहां भी और यहां भी विशेषण आपको मिल रहा है। तो दोस्तों आप समझिए कि ये आपका अलंकार है। मैंने ये चीज इसीलिए बताई है आपको कि आप समझ जाएं। जब अलंक, देखिए दो चीजें होती हैं, एक गद्य एक पद्य, ठीक है। एक जो आपका पैराग्राफ रूप में मिलता है लाइन में, और एक होता है जो आपको काव्य रूप में मिलता है। तो काव्य रूप की जो शोभा बढ़ाता है उसे तो हमने अलंकार कहा, जो काव्य रूप की शोभा बढ़ाते हैं वो अलंकार हो जाते हैं, जो गद्य रूप की शोभा बढ़ाते हैं वही होते हैं विशेषण। क्या होते हैं? विशेषण। इतना समझाने का मेरा मतलब यही था, और इनकी तुलना आप इससे कर सकते हैं, मैं अभी करा दे रहा हूं, देखिए समझिए। अब देखिए यहां पर मैंने बताया कि ये क्या है, सुंदर एक विशेषण है, ठीक है, और यही जो सुंदर एक विशेषण है बिल्कुल, और इसी को हम विशेषक भी कहते हैं, ठीक है। विशेषता बताने वाला जो शब्द होगा, जैसे सुंदर, ये विशेषता बता रहा है, इसी को विशेषण भी कहा जाता है और इसी को विशेषक भी कहा जाता है, ठीक है। विशेषक अर्थात विशेषता बताने वाला, और सेम वही है विशेषण। तो आपको दोनों शब्द कहीं मिल जाएंगे तो आप कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होइएगा, विशेषण ही विशेषक है, ठीक है। उसके बाद आपकी बात आई घर की, ठीक है। तो घर तो आपका संज्ञा है या इसकी जगह पर कोई सर्वनाम भी हो सकता है, और जो घर होता है यही विशेष्य है, अर्थात विशेष्य जो होता है वो कौन सा शब्द होता है, जिसकी विशेषता बताई जाती है, ठीक है, जिसकी विशेषता बताई जाती है वो विशेष्य है आपका, ये हो गया जिसकी, ठीक। और विशेषक क्या होगा, जिसके माध्यम से या जिससे होता है, ठीक है, जिससे विशेषता बताई जाती है, ठीक, जिसकी और जिससे, किसकी घर की बताई जा रही है तो घर आपका विशेष है, आप समझ गए। और किससे बताई जा, जा रही है, सुंदर के माध्यम से, सुंदर शब्द के माध्यम से, तो ये आपका विशेषक हो गया। देखिए यहां पर भी देखिए उपमेय और उपमान, जिसकी विशेषता बताई जा रही है उपमेय, और जिससे विशेषता बताई गई है उपमान। ये चीज आप समझ गए होंगे बहुत अच्छे से, ये शब्द आपको समझ में आने चाहिए, तो मैं ये चीज हटा देता हूं, ठीक है, ये आपको अलंकार में मैं पढ़ाऊंगा अच्छे से। चलिए अब यहां आप समझ गए होंगे, अब हम लोग थोड़ा सा आगे चलते हैं, ठीक है। अगर इसको मैं उदाहरण के माध्यम से समझा रहा हूं ताकि आपके समझ में आता रहे, ठीक। विशेषक और विशेष क्या होते हैं, तो विशेष आप समझ गए क्या होते हैं, जिसकी विशेषता बताई जाती है विशेष से होते हैं, जैसे संज्ञा और सर्वनाम, और जिस शब्द के माध्यम से विशेषता बताई जाती है वो विशेषक हो गए, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या होता है, प्रविशेषण। तो प्रविशेषण मैंने बताया अभी कि जो विशेषण का विशेषण हो, क्या इसे कहते हैं, विशेषण का विशेषण, विशेषण का विशेषण, अर्थात ये विशेषण की विशेषता बता देता है, इसीलिए इसे प्रविशेषण कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए होता कैसे है, मैंने लिखा सुंदर घर, सुंदर घर, ठीक है। अब आप जानते हैं कि ये विशेषण और ये विशेष्य, ठीक, विशेषण और विशेष्य, विशेषण और विशेष्य हो गया।
चलिए अब यहां फिर से आप समझिए कि मैं इसके बगल में लिख दूं कि बहुत सुंदर घर हो गया, मैंने लिख दिया बहुत। अब देखिए दोस्तों क्या बता रहा है ये, किसकी विशेषता? सुंदर की, कि ये बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा सुंदर है। तो ये किसकी विशेषता बताया? सुंदर की ही तो विशेषता बताया। ये इस सुंदर की विशेषता बताया और ये सुंदर किसकी विशेषता बताया? घर की विशेषता बताया। तो सुंदर घर की विशेषता बताया, ठीक है, तो ये क्या हो गया? विशेषण हो गया। और बहुत ने सुंदर की विशेषता बताई तो ये क्या हो गया? प्रविशेषण। क्या हो गया दोस्तों? प्रविशेषण हो गया। ये देखिए मात्रा थोड़ा सा उधर हो गई, ठीक है, ये हो गया आपका प्रविशेषण। अर्थात वह विशेषण जो विशेषण की विशेषता बता दे वो क्या हो जाएगा? प्रविशेषण हो जाएगा। ये जो एक और आपका प्रकार था क्रिया विशेषण, इसके बारे में हम अव्यय में पढ़ेंगे, ठीक है, ये आप समझ गए। चलिए अब इसकी आपको परिभाषा लिखनी हो तो आप लिख सकते हैं कि वह विकारी शब्द जो विशेषण की विशेषता बताता हो। क्या करेंगे? वह विकारी शब्द जो विशेषण, मैं लिख दे रहा हूं, वह विकारी शब्द, विकारी शब्द जो विशेषण की विशेषता बताए, विशेषण की विशेषता बताता है। ये आप समझ गए, बिल्कुल आप समझ गए। प्रविशेषण भी आप समझ गए, ठीक है, ये प्रविशेषण की परिभाषा। विशेष्य की परिभाषा भी आप जान गए, क्या है? जिसकी विशेषता बताई जाती है। विशेषक या विशेषण क्या है? जिसके माध्यम से विशेषता बताई जाती है, ठीक है, ये आप बिल्कुल अच्छे से समझ गए। अब आपको क्या समझना है ये समझिए। देखिए अब आपको visheshan ke prakar जानने हैं। क्या जानने हैं? visheshan ke prakar. और विशेषण से आपका प्रश्न हमेशा हमेशा पूछा जाता है। क्या होता है? हमेशा पूछा जाता है। हर परीक्षा में एक प्रश्न आपका आया ही आया है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे। थोड़ा सा मैं एक बार टाइम देख लूं क्योंकि टाइम ज्यादा नहीं होना है, आज हमको जाना भी है। तो देखिए visheshan ke prakar आप जानिए कि विशेषण चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? चार प्रकार के होते हैं। इन चारों प्रकारों के नाम हम लोग जान लेते हैं, कौन कौन से हैं। देखिए पहला है गुणवाचक विशेषण। पहला क्या है? गुणवाचक विशेषण। दूसरा है आपका संख्यावाचक विशेषण, ठीक है। तीसरा है आपका परिमाणवाचक विशेषण।
परिमाणवाचक विशेषण, ठीक है। और चौथा आपका है सार्वनामिक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण। इनके नाम आपको याद होने चाहिए, ठीक है। हाँ, कल की क्लास के बारे में थोड़ा सा मैं बता दूं, कल की क्लास आपको समय से नहीं मिल पाई, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई थी, उसकी वजह से आपको पहले नहीं मिल पाई, वो बाद में अपलोड हुई है, तो आप उसको जाकर चैनल पर विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। देखिए अब आपको कितने प्रकार मिल गए, चार प्रकार विशेषण के मिल गए, ठीक है दोस्तों, चार प्रकार मिल गए। यहां एक तीसरा प्रकार जो आपको मैंने लिखा है परिमाणवाचक, दो शब्द, एक है आपका अभी जो मैंने लिखा परिमाण और एक होता है परिणाम, ये दोनों अलग-अलग हैं और अलग-अलग समझिएगा। परिमाण का अर्थ होता है मात्रा से, किसी चीज की कितनी मात्रा है, और परिणाम का अर्थ आप जानते हैं रिजल्ट होता है, ठीक है। परिणाम का अर्थ रिजल्ट होता है, आपने कोई काम किया उसका क्या परिणाम निकला, ठीक है। तो ये आप समझ गए। यहां समझिए गुणवाचक, वाचक का अर्थ आप लोग समझते हैं कि बताने वाला, अर्थात जब कोई गुण बचाए बताएगा तो वो गुणवाचक, संख्या बताए तो संख्यावाचक, परिमाण अर्थात मात्रा बताए तो परिमाणवाचक, सार्वनामिक ये आपको एक बार मैंने बताया था, इसी को संकेतवाचक भी कहते हैं। क्या कहते हैं, संकेतवाचक विशेषण भी कहते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल इन चारों के बारे में हम लोग कल की क्लास में बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। थोड़ा सा बढ़िया से पढ़ना है क्योंकि विशेषण से आपको प्रश्न मिलते ही मिलते हैं, तो हम लोग कोशिश करेंगे कि एक दिन में एक या एक दिन में दो पढ़ने की कोशिश करेंगे। और हो सकता है कि आगे आपको हफ्ते में तीन दिन हिंदी की क्लास मिले, क्योंकि cdp की क्लासेस भी शुरू करने वाले हैं, तो थोड़ा सा समय का अभाव रहता है, इसलिए एक थोड़ा सा गैप करेंगे तभी आपको दूसरी क्लास मिल पाएगी। तो जो हमारे super tet के साथी हैं, super tet के प्रतियोगी बंधु हमारे साथ जुड़े हैं, वो बिल्कुल तैयार रहें, आपको एक अच्छी चीज और उपलब्ध होने वाली है। तो तब तक के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग इतनी देर तक जुड़े रहे हमसे। आपको अच्छी लगी क्लास तो बिल्कुल आप लोग कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें, और कोई भी आपको समस्या हो, कुछ भी परेशानी हो, कुछ भी जानना हो, या कोई भी ऐसी चीज जो आपकी समझ में ना आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर लिखें, ठीक है दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद, शुभ रात्रि।